To our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार, मेरा नाम Pintu Singh Yadav है और आप सभी का NewsLIVE में स्वागत करते हैं। दोस्तों, आपको पता होगा कि जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश यादव के लाल टोपी पर बयान दिया था, इस कड़ी में अब Keshav Prasad Maurya ने चौंकाने वाला बयान दे दिया है। जी हां, बात करें तो सिर पर लाल टोपी और पायजामा की जेब में जालीदार, सपा पर फिर फायर हुए Keshav Prasad Maurya. क्या कुछ कहे हैं, चलिए जानते हैं। जी हां, बात करें तो उत्तर प्रदेश की राजनीति में इस समय लाल टोपी का जिक्र काफी चल रहा है। प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा दिए गए सपा के लाल टोपी वाले बयान पर काफी नेताओं की प्रतिक्रिया आई है। वहीं अब डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya ने भी समाजवादी पार्टी की टोपी को लेकर फिर से समाजवादी पार्टी पर तंज कसा है और उन्होंने जालीदार टोपी का भी जिक्र किया है। डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya ने ट्विटर पर लिखा कि सपा के साथ टोपी का खेल ही निराला है। सिर पर लाल टोपी और पायजामा की जेब में सफेद जालीदार टोपी, इन दोनों टोपियों के बीच झूलती है सपा। 2027 में 2017 दोहराएंगे। वहीं डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya के इस बयान पर तरह तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। टोपी लाल है लेकिन कारनामे काले, अखिलेश यादव। बता दें, कानपुर दौरे पर पिछले महीने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक जनसभा में सपा पर निशाना साधते हुए कहा था कि इनकी टोपी लाल है लेकिन कारनामे जो हैं वो काले हैं और उनका इतिहास काले कारनामों से भरा पड़ा है। वहीं समाजवादी पार्टी को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के कथित आपत्तिजनक बयान पर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने पलटवार करते हुए कहा था कि रंग अच्छा बुरा नहीं होता, नजरिया अच्छा बुरा होता है। अखिलेश यादव ने मुख्यमंत्री योगी के लाल टोपी वाले बयान पर तंज कसते हुए कहा था कि योगी जी अभी लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद सदमे से उबर नहीं पाए हैं। क्या बोले थे अखिलेश यादव? इस मामले पर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने ट्विटर पर लिखा था कि लाल रंग मिलन का प्रतीक होता है, जिसके जीवन में प्रेम मिलन, मेल मिलाप का अभाव होता है, वे अक्सर इस रंग के प्रति दुर्भावना रखते हैं। लाल रंग शक्ति का धारणीय रंग है, इसलिए कोई पूजनीय शक्तियों से इस रंग का सकारात्मक संबंध है, लेकिन जिन्हें अपनी शक्ति ही सबसे बड़ी लगती हो वे लाल रंग की चुनौती मानते हैं। तो एक अपडेट था। बाकी जिस तरीके से Keshav Prasad Maurya ने बयान दिया है उस पर अपनी राय बताइए। धन्यवाद।